So hello and welcome. तो I hope आवाज़ क्लियर आ रही है, देख पा रहे हैं, सुन पा रहे हैं। <clears throat> तो एक मिनट दीजिए, मैं भी ज़रा चेक कर लेता हूँ, मुझे भी अंदाज़ा हो जाएगा।
यूपीएससी में अच्छा रैंक लाने के लिए पहुंचना।
तो आवाज़ तो भैया क्लियर है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। तो चलिए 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 आज दिन की शुरुआत की जाए साइंस एंड टेक के साथ। Good afternoon Paras, hello Giri. तो इससे पहले मैं कुछ और बताऊं, जल्दी से आपको पहली चीज़ सबसे पहले बताऊंगा, तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। आज के क्विज़ का कोड है six two four five four seven, six two four five four seven से क्विज़ ज्वाइन करें। अभी क्विज़ स्टार्ट होने वाली है, तो साइंस एंड टेक की क्विज़ होगी, इसी से कोड यही है आज के क्विज़ का, तो इससे ज्वाइन करें एंड क्विज़ स्टार्ट होगी। दस क्वेश्चन की छोटी सी क्विज़ होगी, तो उसके बाद हम साइंस एंड टेक को आगे बढ़ाने वाले हैं। तो ये क्विज़ है। मैं बढ़िया हूँ किशोर, आप बताइए कैसे हैं, क्या चल रहा है, पढ़ाई चल रही है, जो पढ़ाया है वो रिवाइज हो रहा है कि नहीं, वो ज़रूरी है। तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं अनअकैडमी इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। तब तक जो नए मेंबर हमसे जुड़ते जा रहे हैं, याद रखें क्विज़ है six two four five four seven. फिर से मैं लिख के यहाँ पे दिखा रहा हूँ six two four five four seven. तब तक ज्वाइन करके रहें। तो hello hello hello, quiz app में बिल्कुल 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 क्विज ऐप पे, क्विज ऐप में, क्विज ऐप क्या मतलब अनअकैडमी ऐप पे, अनअकैडमी ऐप पे जाएंगे, नीचे टेस्ट होगा, उसमें क्विज ज्वाइन करें। तो ज्वाइन करेंगे तो ज्वाइन क्विज में जब कोड मांगेंगे तो ये कोड डाल दीजिएगा और आप क्विज से जुड़ जाएंगे। तो दोस्तों जैसा आप जानते हैं अनअकैडमी इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है। इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म होने के नाते हम आपको ऑफर करते हैं daily live classes, structured courses, live test and quizzes, और मिलता है इनका अनलिमिटेड एक्सेस। तो दोस्तों जल्दी से जाइए Unacademy play store, app store, जैसे भी आप यूज़र हैं उसके अनुसार डाउनलोड करें। तो जो मुझसे पहली बार जुड़ रहे हैं उनके लिए मेरा नाम Kinjal Choudhary है। मैंने UPSC Civil Service Exams में पांच बार मेंस दिया है, इंटरव्यू दिया है। इसके सिवा मैंने थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स को ऑफलाइन मोड में अब तक मेंटर किया है। तो अनअकैडमी जब भी जाएंगे मुझे यहाँ पर फॉलो ज़रूर कीजिएगा। ये Telegram Channel है, यहाँ पर पीडीएफ भी रेगुलरली अपडेट होते रहते हैं। तो रुचिरा जी यस क्विज है, तो अनअकैडमी ऐप पर जाइए, ऐप आप साथ साथ क्विज में पार्टिसिपेट कर पाएंगे। ऐप पर जाइए, वहां पर जाके ज्वाइन क्विज होगा, वो बटन दबाएं और six two four five four seven quiz ID डालें। तो ये क्विज आईडी डालें, आपको मिल जाएगा।
तो Unacademy आप देखें, इंडिया के अगर आप देखें तो इतने ज़्यादा कोर्स ऑफरिंग और कहीं नहीं मिलेगी। तो UPSC CSE category में पंद्रह हज़ार से ज़्यादा कोर्स इस वक्त एक्टिवेटेड हैं, इस वक्त अवेलेबल हैं। ये prelims, मेंस, इंटरव्यू, ऑप्शनल हर चीज़ को कवर करती है। इन शॉर्ट ये वन स्टॉप सोल्यूशन है। तो दोस्तों इसकी कॉस्ट अगर हम देखें, एक साल की कॉस्ट है फोर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़, दो साल की कॉस्ट है प्लस की सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़, और अगर आप K C one zero code use करें तो ये हो जाएगी थर्टी नाइन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और दो साल की कॉस्ट हो जाएगी फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। लेकिन मेरे पास एक थोड़ी सी न्यूज़ भी है जो कि शायद आपको थोड़ा सा मन में भारी भी कर सकती है मन को, वो ये है कि ये कॉस्ट जल्द ही हाइक होने वाली है, ये प्राइस हाइक होने वाली है, दाम बढ़ने वाले हैं। पिछली बार जब हाइक हुई थी तो अनएक्सपेक्टेडली अचानक से हुई थी, तो काफ़ी स्टूडेंट्स ने कहा था कि अगली बार जब भी हाइक करें तो बता दें, तो इसीलिए ये प्राइस हाइक होने वाली है, तो जल्दी हाइक हो जाएगी। तो अगर आप ज्वाइन करने वाले हैं तो अभी ज्वाइन करें and use the code K C one zero. K C one zero use करेंगे तो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं हमेशा अवेलेबल रहूं, मैं आपको मेंटरशिप प्रोवाइड करता रहूं। G S one, two, three, four, S A, geography optional, her subject में जो गाइडेंस चाहिए आज के अनुसार, आज के एग्जाम के अनुसार वैसी मेरी गाइडेंस आपको मिलती रहेगी। तो इसकी कॉस्ट देखें, अगर हम आइकनिक सब्सक्रिप्शन देखें, इसमें कुछ एक्स्ट्रा है, इसमें पर्सनल कोच होते हैं, daily mains answer writing practice होती है, स्टडी प्लानर होता है एंड पर्सनलाइज्ड फीडबैक मिलता है। इसकी कॉस्ट है सिक्सटी फोर थाउजेंड रुपीज़ एक साल के लिए, दो साल के लिए नाइन्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़। और अगर आप कोड के सी वन जीरो यूज़ करें तो कॉस्ट हो जाएगी एक साल की फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड, दो साल की eighty nine thousand one hundred after instant ten percent off. तो जब भी Unacademy पर आए तो ये एनवायरनमेंट का एक स्पेशल कोर्स है, सबके लिए अवेलेबल है। तो इसमें complete environment current affairs cover हो रही है, तो उसे ज़रूर ज्वाइन करें। तो चलिए जल्दी से क्विज स्टार्ट करते हैं, क्विज स्टार्ट करते हैं। तो I hope आप लोग जुड़ चुके हैं, आप लोग जुड़ चुके हैं एंड तेरह लोग six two four five four seven के माध्यम से आपको जुड़ना है। सिक्स टू फोर फाइव यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, आखिरी पाँच मिनट, आखिरी पाँच मिनट। तो ये क्विज आईडी है, ये क्विज आईडी है। तो तो क्विज स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए। ऋषभ कुमार बिल्कुल डिस्काउंट मिलेगा, ज्वाइन कीजिए, KC10 code से यूज़ कीजिएगा। मुझे कांटेक्ट भी कर सकते हैं, Telegram Channel है, आपका नंबर भी है, Telegram Channel है आपके पास, आपको दे चुके हैं हम, Telegram Channel के थ्रू आप जुड़ सकते हैं बिल्कुल। तो स्टार्ट करें, स्टार्ट करें, स्टार्ट करें क्विज। तो I hope सबको ही जुड़ चुके हैं, जो नहीं जुड़ पा रहे, निधि नहीं जुड़ पा रहे आप, okay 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 okay, join नहीं हो रहा, ज्वाइन नहीं हो रहा, तो चलिए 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 स्टार्ट करते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं। तो क्विज स्टार्ट होने जा रही है एंड 4 3 2 1। निधि आप कमेंट सेक्शन के थ्रू आंसर कर दीजिएगा। H1N1 virus काफ़ी न्यूज़ में रहता है, ये किस सिलसिले में आपने सुना है? एड्स, बर्ड फ्लू, डेंगू या स्वाइन फ्लू? बी, सुमन कह रही हैं बी। ओके ओके, और कोई कुछ कहना चाहेंगे? I hope इसमें डाउट नहीं होना चाहिए। H5N1, H1N1 आपको ट्रिक भी दे दिया था। श्वेता जी नहीं, कंफ्यूजन क्यों होता है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। आंसर क्या है? डी। एंड आपको परफेक्टली बताया भी गया था, H1N1 swine flu, H5N1 bird flu. Trick भी दिया था कि आप जानवर 5 मुर्गा खाओगे तो पेट भरेगा, एक स्वाइन से पेट भर जाएगा, तो H1N1। ठीक है, अगला सवाल है, अगला सवाल है कि अगर हम बात करें, अगर हम बात करें नैनो टेक्नोलॉजी की, तो इसकी क्या-क्या यूटिलिटी है? नैनो टेक्नोलॉजी की number 1 targeted drug delivery में यूटिलाइजेशन है, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में है, एनर्जी स्टोरेज में है, फ्लेक्सिबल इलेक्ट्रॉनिक्स में है। कहां कहां पर नैनो टेक्नोलॉजी की यूजेज है? 1 2 3, 1 एंड 3, 2 एंड 4, 1 2 3 4, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। तो आंसर है डी, एंड काफी लोगों ने कहा है डी, तो सबने दिया था डी, बाकी इतने लोग ज्वाइन किए, ओके कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, तो क्विज में वो पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे। E LISA project, E LISA project evolved laser interferometer space antenna किससे रिलेटेड है? क्या ये न्यूट्रिनोज को डिटेक्ट करने के लिए है? क्या ये ग्रेविटेशनल वेव को डिटेक्ट करने के लिए है? क्या ये मिसाइल डिफेंस सिस्टम से बचाने के लिए कोई एंटीना है? या ये कोई सोलर फ्लेयर्स को स्टडी करने के लिए एंटीना है? ई लीसा प्रोजेक्ट, ई लीसा प्रोजेक्ट, फिर से बोलिए, आपके सामने क्वेश्चन था भाई। बी ग्रेविटेशनल वेव्स के लिए एक प्रोजेक्ट है, ग्रेविटेशनल वेव्स के लिए थी वो, वो ग्रेविटेशनल वेव्स को, ग्रेविटी वेव्स को डिटेक्ट करने के लिए थी। कम्युनिकेशन सैटेलाइट के बारे में इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? Number one, communication satellite point to point telecommunication links like mobile, like direct broadcast, dish types, इन सब के लिए यूज की जाती है। स्टेटमेंट टू कहती है ये यूजुअली लो अर्थ ऑर्बिट में प्लेस की जाती है, ये लो अर्थ ऑर्बिट में प्लेस की जाती है। कौन सा स्टेटमेंट इनमें से सही है? One, two, both, neither one nor two. B two only कह रहे हैं, बिल्कुल। तो आंसर आप अगर देखें तो भैया सबसे पहले लो अर्थ ऑर्बिट में बिल्कुल भी प्लेस नहीं की जाती। ये कहां पे प्लेस की जाती है कम्युनिकेशन सैटेलाइट? जियोसिंक्रोनस ऑर्बिट। तो वन ओनली ही सही था, वन ओनली ही सही था, ठीक है। नेक्स्ट है ये स्टेटमेंट देखिए, ये अच्छा सवाल है। इनमें से कौन सी स्टेटमेंट सही है? नंबर वन, इंडिया की थर्ड हाईएस्ट टीबी बर्डन है, थर्ड हाईएस्ट टीबी बर्डन है। नंबर टू, प्रीटोमैनिड, प्रीटोमैनिड एक दवाई है जो डेवलप की गई है एमडीआर और एक्सडीआर टीबी को ट्रीट करने के लिए। ये बहुत बड़ा है, ये स्क्रीन में आ नहीं रहा। इनमें से one only, two only, both one and two या नीदर वन नॉट टू। देख नहीं पा रही, मुझे तो क्लियर दिख रहा है। एक बार रिफ्रेश कीजिएगा, एक बार रिफ्रेश कीजिएगा, एक बार रिफ्रेश कीजिएगा। तो प्रीति नंबर वन पर चल रही है, संतोष नंबर टू, किशोर आगे बढ़ चुके हैं, आगे बढ़ चुके हैं। तो प्रीटोमैनिड एमडीआर टीबी को ट्रीट करने के लिए दवाई बनाई गई है। जीपीएस हम सोल्यूशन भी डिस्कस करेंगे, चिंता नहीं है, अभी आराम से, एक बार जब क्विज हो जाएगा फिर। तो अगर जीपीएस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किस किस फील्ड में हो सकता है? Mobile phone operation, banking operation, power grid के नियंत्रण में, तो इनमें से कौन कौन सा हो सकता है? One only, two and three, one and three, one two three, one two three. One है mobile phone operation, number two banking operation, number three power grid को कंट्रोल करने के लिए।
श्वेता जी ने कह दिया है डी, डी आंसर है डी, आंसर है डी, आंसर है डी। बहुत बढ़िया, प्रीति नंबर वन बनाए रखी है, किशोर नंबर थ्री पे आ गए हैं। किशोर के कुछ क्वेश्चंस मिस भी हुए हैं। नंबर सेवेंथ क्वेश्चन आज का, सेवेंथ क्वेश्चन है सीएफएल और एलईडी लैंप के बारे में। Number one, CFL mercury vapour use करती है, वहीं एलईडी सेमीकंडक्टर मटेरियल यूज करती है। ये स्टेटमेंट सही है या गलत? नंबर टू, लाइफ स्पैन अगर हम देखें सीएफएल लंबे वक्त तक चलती है, एलईडी तुरंत खराब हो जाती है। स्टेटमेंट थ्री कहती है सीएफएल में बिजली की खपत कम है, एलईडी में बिजली की खपत ज्यादा है। तो one only, two and three, one and three या one two three, one only, two and three, one and three या वन टू थ्री। तो आंसर तो वापस डिस्कस करेंगे, याद रखिएगा एलईडी में बिजली की खपत बहुत ज़्यादा है, एलईडी लॉन्ग लास्टिंग है, लॉन्जिविटी ज़्यादा होती है, एलईडी की लॉन्जिविटी ज़्यादा होती है। संतोष नंबर वन पर आ चुके हैं। यह सवाल आपको कराया हुआ है क्वांटम कम्युनिकेशन के बारे में। क्वांटम बिट्स का जो इस्तेमाल, क्वांटम बिट्स को अगर हम देखें, क्वांटम बिट्स को अगर हम देखें तो वो अगर आप देखोगे तो वो वन वैल्यू जीरो वैल्यू दोनों साथ साथ हो सकते हैं at the same time. One zero दोनों में से कोई भी वैल्यू बिट की हो सकती है at the same time. Number two, ये फास्टर तो है लेकिन हैक किया जाया जा सकता है। नंबर थ्री, चाइना ने, चाइना पहली कंट्री है जो कि क्वांटम सैटेलाइट लॉन्च की है। Two only, two and three, one and three, one and two. तो अभी थोड़ा ये हमारा ऐप ट्रायल फेज में थोड़ा गड़बड़ हो रहा है। तो आंसर क्या है? आंसर क्या है? हैक नहीं की जाई जा सकती, हैक ये नहीं हो सकती, ये बहुत ही, ये बहुत ही क्रिप्टोग्राफिकली बहुत स्ट्रांग है। नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलिस्टिन एक एंटीबायोटिक ड्रग है जो कि वेटनरी यूज में इस्तेमाल किया जाया जाता है। Statement one. Statement two, poultry industry में ग्रोथ प्रोमोटर की तरह यानी मुर्गे को मजबूत बड़ा बनाने के लिए इसको खिलाया जाता है। नंबर थ्री, कोलिस्टिन को बैन कर दिया गया है under drugs and cosmetics act. One and three, three only, two only या one two and three. Santosh number one पर आ चुके हैं, प्रीति नंबर टू पे है, किशोर नंबर थ्री पे चल रही हैं। तो कोलिस्टिन हमने पढ़ा था, क्या था? तो इसको बैन किया हुआ ड्रग है, फूड एंड ड्रग एक्ट पे ही उसी में हमने बैन किया। चलिए अगला सवाल आ गया, ग्रेविटेशनल लेंसिंग की अगर बात की जाए तो ये कौन कौन सी स्टेटमेंट सही है? स्टेटमेंट वन, एल्बर्ट आइंस्टाइन ने इसे ढूंढा है। नंबर टू, जितना बड़ा ऑब्जेक्ट होता है वो एक ग्रेविटेशनल फील्ड मजबूत बनाता है और जिस वजह से लाइट बेंड होती है, लाइट बेंड होती है। नंबर थ्री, ये स्टार के उत्पत्ति या स्टार को समझने में कैसे बर्थ होती है उसको पढ़ाया में, पढ़ाई में उसको इस्तेमाल की जाई जाती है। One only, one and two, two and three, one and three, one two three. तो आंसर है one two three, one two three. हर स्टेटमेंट सही था, हर स्टेटमेंट सही था। संतोष नंबर वन पर चल रहे हैं, प्रीति नंबर टू पर हैं एंड किशोर नंबर थ्री पर चल रहे हैं। और बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी ज्वाइन किए हैं तो उनका काफ़ी क्विज छूट चुका है, कोई बात नहीं। तो टोटल लर्नर सिक्सटीन ज्वाइन किए थे। एंड चलिए जल्दी से सोल्यूशन देखते हैं। बहुत सारे सोल्यूशन की आप लोगों को गुंजाइश हुई होगी, मुझे भी हुई है, तो आइए सबको समझते हैं। तो एच वन एन वन सीधा था स्वाइन फ्लू, स्वाइन फ्लू वाले इन्फेक्शन को जो वायरस है उसका क्या नाम है, एच वन एन वन है। बर्ड फ्लू वाला एच फाइव एन वन है। नैनो टेक्नोलॉजी का एप्लीकेशन, नैनो टेक्नोलॉजी का अगर आप एप्लीकेशन देखें तो सारे के सारे एप्लीकेशन थे जितने भी इसमें दिए थे कि भाई ड्रग डिलीवरी में यूज़ करो, वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट में यूज़ करो, एनर्जी स्टोरेज में यूज़ करो, फ्लेक्सिबल इलेक्ट्रॉनिक्स में बनाओ, हर जगह इसका यूजेज है, बहुत वाइड यूजेज है, एग्रीकल्चर से लेके सब कुछ। <clears throat> स्वाइन फ्लू ही है, स्वाइन फ्लू ही आंसर है। H five N one is swine flu. Next, eLISA project क्या है? यूरोपियन स्पेस एजेंसी का ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्ट करने का ऑब्जर्वेटरी है। अच्छा हुआ आप लोगों ने बता दिया, तीन क्वेश्चन मिस हुए तो मैं ये फीडबैक दे दूंगा कि भाई ये क्विज ऐप अभी बहुत गड़बड़ चल रहा है, थोड़ा और इसको स्टेबल करना होगा। चलिए नेक्स्ट, कम्युनिकेशन सैटेलाइट की बात हो रही है तो सबसे पहले तो देखिए कम्युनिकेशन सैटेलाइट अगर हम देखें तो स्टेटमेंट वन तो सही है, वो मोबाइल कम्युनिकेशन, सैटेलाइट ब्रॉडकास्ट, इन सब में टीवी ब्रॉडकास्ट में यूज किया जाता है। स्टेटमेंट टू क्या है, जब उसने कहा कम्युनिकेशन सैटेलाइट की हाइट कितनी होनी चाहिए, तो ये जियो स्टेशनरी जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट में होता है, छत्तीस हजार किलोमीटर पे होता है, लो अर्थ ऑर्बिट पे नहीं प्लेस किया जाया जाता। नेक्स्ट is GPS technology के यूजेज क्या क्या है, तो आपको मालूम है सारी यूजेजेस सही थी। जीपीएस टेक्नोलॉजी को आप मोबाइल से लेके बैंकिंग ऑपरेशन से लेके पावर ग्रिड्स कंट्रोल करने के लिए सब में यूज कर सकते हो। नेक्स्ट is CFL और एलईडी के बारे में, तो ये आपको बता ही दिया था कि भाई सबसे पहले आप देखें तो एलईडी बल्ब अगर आप देखोगे कम पावर कंज्यूम करती है when compared to CFL. Number two, CFL में मर्क्यूरी वेपर यूज करते हैं, एलईडी में सेमीकंडक्टर टेक्नोलॉजी होती है। नंबर स्टेटमेंट थ्री, सीएफएल अगर आप देखोगे नॉर्मल बल्ब से तो कम बिजली खींचती है, लेकिन एलईडी तो बिल्कुल कम बिजली खींचती है और लंबे टाइम तक टिकी रहती है, खराब जल्दी नहीं होती। क्वांटम कम्युनिकेशन के बारे में जो स्टेटमेंट था, तो क्वांटम कम्युनिकेशन में कौन से बिट्स यूज होते हैं, क्या कहते हैं उसको? क्यूबिट्स कहते हैं, क्यूबिट्स कहते हैं। तो क्यूबिट्स की खासियत क्या होती है? क्यूबिट्स वन भी हो सकते हैं, जीरो भी हो सकते हैं साइमल्टेनियसली। ये जब आप चेक करोगे तब पता चलेगा वो वन है या जीरो है, वो दोनों में से कोई भी स्टेट पे हो सकते हैं। दूसरा देखें तो ये स्टेटमेंट टू जो थी वो करेक्ट नहीं है। क्यों? क्योंकि क्वांटम कम्युनिकेशन आप देखोगे तो फास्टर भी है और सिक्योर भी बहुत ज्यादा है, इसको हैक करना आसान नहीं है। स्टेटमेंट थ्री करेक्ट है। चाइना पहली कंट्री है जिसने फर्स्ट क्वांटम सैटेलाइट लॉन्च किया है। क्या नाम है? मीशियस, मीशियस। नेक्स्ट कोलिस्टिन। कोलिस्टिन अगर आप देखो तो इसके बारे में था कि हमने एक पढ़ा भी था कोलिस्टिन के बारे में कि कोलिस्टिन क्या है, एक एंटीबायोटिक ड्रग है, फॉर थेराप्यूटिक पर्पसेस के लिए यूज किया जाता है, वेटनरी इन्फेक्शंस में जानवरों के लिए यूज किया जाता है। तो इसको मिसयूज हो रहा है। पोल्ट्री में क्या किया जा रहा है? पोल्ट्री में क्या किया जा रहा है? पोल्ट्री में मुर्गों को खिला देते हैं, उनकी वजन बढ़ जाती है। जब वजन बढ़ जाती है तो उस दौरान आप देखोगे तो उनका मिसयूज हो रहा है एंड एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस फैल रही है। स्टेटमेंट थ्री आप अगर देखें तो क्या हुआ है रिसेंटली कि ministry of health and family welfare ने, ministry of health and family welfare ने under drugs and cosmetic act इसको बैन किया है, इसको बैन किया है कि मैन्युफैक्चर, सेल एंड कोलिस्टिन का डिस्ट्रीब्यूशन चाहे एनिमल्स के लिए, पोल्ट्री यूजेज के लिए, एक्वा फार्मिंग में, एनिमल फीड सप्लीमेंट में बैंड है, under which drugs and cosmetics act 1940। Last question था ग्रेविटेशनल लेंसिंग पे, तो सही बात है, इसको एल्बर्ट आइंस्टाइन ने ढूंढा, ये हम पढ़े हैं, तो एल्बर्ट आइंस्टाइन ने ढूंढा था। अभी रिसेंटली आप देखो तो जितना भारी ऑब्जेक्ट होता है उसका उतना बड़ा ग्रेविटेशनल वेव होता है और वही कारण होता है कि लाइट को बेंड करवा देती है। तो इससे हम स्टार के बर्थ वगैरह को समझ सकते हैं। चलिए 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 चलिए, तो इसके साथ ये दस सवाल थे। आज का इंपॉर्टेंट टॉपिक इसके साथ हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए प्रॉब्लम क्या है, अभी थोड़ा नया ये फीचर है तो थोड़ा सा अनस्टेबल है, थोड़ा सा अनस्टेबल है। चार पांच दिन में I guess इस पर बहुत तेजी से काम चल रही है, इसको ये लोग स्टेबल कर देंगे। हाँ, अपडेट करना होगा, अपडेट करना होगा तो ये फीचर आपको मिल जाएगी।
तो चलिए स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए। तो आज जहां से हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है मानव, मानव, मानव क्विज। यस, मुझे थोड़ा टाइम लगा था क्वेश्चन ढूंढने में, बट ठीक है, अच्छा रहा। चलिए, <clears throat> मेरा भी नहीं हुआ, I understand, I understand. चलिए कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, जो भी है, जो भी है, जो भी है, जल्दी स्टेबल हो जाएगा, आप लोगों की दिक्कत रिजॉल्व हो जाएगी। तो एक बार क्विज, अ, स्टेबल हो जाएगा तो मज़ा बहुत आने वाला है, तो हम सब देख पाएंगे। चलिए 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 स्टार्ट किया जाए, स्टार्ट किया जाए इसके साथ। तो आज का पहला टॉपिक है बायोटेक्नोलॉजी टॉपिक को ही हम कंटिन्यू करते हैं। तो उसमें हम पढ़ेंगे मानव। मानव एक ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव है। तो ये क्या बला है, आइए जानते हैं। तो सबसे पहले तो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी ने इसको फंडिंग की है। किसके साथ मिलके? Persistent systems limited. क्या है परसिस्टेंट? एक सॉफ्टवेयर कंपनी है। तो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी और परसिस्टेंट सिस्टम्स लिमिटेड ने मिलके पैसे दिए हैं किसको? मानव को। क्या करना है इसका पर्पस? इसका पर्पस है एक ह्यूमन बायोलॉजी की एटलस बना देनी है। कैसे? इंसानों के हर सेल को, हर टिश्यू को क्या पर्पस है, क्या काम करते हैं, वो कैसे अंडर स्ट्रेस बिहेव करते हैं, उसको समझना इसका पर्पस है। तो आपको यही जानना है, मानव ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव है। क्या पर्पस है? इंडियन साइंटिस्ट मैप करेंगे हर सिंगल टिश्यू को जो ह्यूमन बॉडी में है, वो कैसे, वो कैसे अलग-अलग बीमारियों को, को प्रमोट भी करती है, कैसे उनसे लड़ती भी है और कैसे वो ससेप्टेबल होती हैं अलग-अलग बीमारियों से। तो ये कौन है? मानव ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव। तो कौन पार्टिसिपेट कर रहा है, कौन सा इंस्टीट्यूट है? तो आप देखोगे national centre for cell science, I IISER Pune में है, national centre, centre of cell science. दूसरा है आईसर पुणे, और परसिस्टेंट इसे पैसे दे रही है। तो इसमें स्टूडेंट्स आएंगे, वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसका क्या यूज होगा? तो इसका स्टडी किया जाएगा कि कैसे अलग-अलग सेल्स के पार्ट हैं, वो कैसे अलग-अलग मॉलिक्यूलर मैपिंग की जाएगी, ड्रग डिस्कवरी में यूज होगा, कौन सा टिश्यू, कौन सा सेल कैसे रिस्पॉन्ड करता है किस ड्रग से। तो कल को पर्सनल मेडिसिन में इसको यूज किया जाया जा सकता है, और स्टूडेंट कम्युनिटी और रिसर्च जो पार्टिसिपेट करेंगे उनकी भी स्किल डेवलपमेंट होगी। तो मोटा मोटी क्या है मानव ह्यूमन एटलस इनिशिएटिव?
सेल और टिश्यू की मैपिंग। तो ये आपको जो रेड में किया है यही आपको याद रखना है, यही आपको याद रखना है। इसी से मिलता जुलता एक है उम्मीद। उम्मीद, उम्मीद क्या है? Unique method of management and treatment of inherited disorders, यानी जेनेटिक डिसऑर्डर्स जो होते हैं, जो जर्म लाइन के थ्रू पास ऑन होते जाते हैं माँ बाप से बच्चों में, तो वो जो है that is उनके अगेंस्ट गवर्नमेंट ने उम्मीद इनिशिएटिव है जिसके तहत क्या होनी है, अवेयरनेस जनरेशन होना है। एंड एंड <clears throat> उसके तहत आप देखोगे तो मॉलिक्यूलर डायग्नोस्टिक्स हॉस्पिटल्स में जेनेटिक डिसऑर्डर्स को आइडेंटिफाई किया जाया जा सके, उसके लिए डायग्नोस्टिक्स भी डेवलप करना है। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी इसको भी सपोर्ट कर रही है। तो आप जानिएगा उम्मीद किसके लिए है, इनहेरिटेड डिसऑर्डर्स, जेनेटिक डिसऑर्डर्स के लिए है। तो ये चीज भी याद रखिएगा। मानव क्या है? ह्यूमन एटलस है। किसका एटलस है? सेल और टिश्यू का। हर ह्यूमन के लेवल पे जो सेल है, जो टिश्यू है, हर उसको डीपर अंडरस्टैंडिंग करने के लिए कौन है? मानव है। उसके लिए कौन है? मानव है। वहीं अगर आप देखें उम्मीद क्या करती है, उम्मीद क्या करती है, उम्मीद आप अगर देखें स्टक, ओके ठीक हो जाएगा, अभी ठीक हो जाएगा, थोड़ा सा अनस्टेबल हुआ है, ठीक हो जाएगा, अभी ठीक हो जाएगा। थोड़ा सा अनस्टेबल बीच में मेरा हो सकता है मेरे एंड से हुआ हो, अब नहीं होगा, अब नहीं होगा, अब बढ़िया चलेगा। एक बार रिफ्रेश कर दीजिए, ठीक हो जाएगा, एक बार रिफ्रेश कर दीजिए, ठीक हो जाएगा। स्टक हो रहा है, एक बार लाइव कर दीजिए, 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 एक बार लाइव कर दीजिए। वो पीछे चला गया होगा, 20 सेकंड पीछे चला गया होगा, तो जिस वजह से वो वैसा हो रहा है। तो I hope, I hope, I hope अब स्टक नहीं हो रहा है ना, <clears throat> अब क्लियर है, अब क्लियर है। हाँ, वो बीच में थोड़ा इंटरनेट फ्लक्चुएट किया था, तो ठीक है। तो आपको क्या याद रखना है? मानव, ह्यूमन सेल, ह्यूमन टिश्यू, उम्मीद जेनेटिकली एक्वायर्ड इनहेरिटेड डिजीज उनके लिए है। तो ये दो चीजें याद रखिएगा, सवाल इसी पे बनेगा। स्टेटमेंट 1 मानव, स्टेटमेंट 2 उम्मीद, ये ऊपर नीचे कर देंगे। उम्मीद है सेल एंड टिश्यू का एटलस और मानव कर देंगे जेनेटिकली एक्वायर्ड डिजीज, तो ये ऊपर नीचे हो सकता है, तो इस तरीके से इसको प्रिपेयर कीजिए। Next is genome India project.
तो इसके तहत क्या करना है? इसके तहत ये एक जीन मैपिंग प्रोजेक्ट है, जो इंडिया वाला आर्म है उसका नाम है जीनोम इंडिया। तो इसके तहत क्या होना है, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी करवा रही है। तो इंडिया के 20 लीडिंग इंस्टीट्यूशंस, आईआईटी, आईआईएससी बेंगलुरु, ये सब मिलके करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं? तो दस हजार लोगों का, दस हजार लोगों का देश भर से अलग-अलग कोने से उनका सैंपल लिया जाएगा, जिसके माध्यम से उनकी जीनोम सीक्वेंसिंग होगी। यानी कि पूरा का पूरा उनका जो डीएनए है, A T G C A T C G A T, जो भी उनका कोड का सीक्वेंस है, हर इंसान का दस हजार के दस हजार लोगों का ये सीक्वेंस बनाया जाएगा और ये डेटाबेस में स्टोर होगा। तो ये होल जीनोम सीक्वेंसिंग है। तो अगर आप देखें तो पूरे इंडिया के, इंडिया भर से दस हजार लोगों का जीनोम सीक्वेंसिंग होनी है। तो इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, अब तक जो जीनोम सीक्वेंसिंग एग्जिस्ट करती है वो कॉकेजियन यानी, अ, यूरोपियन अंग्रेज जिनको कहते हैं, गोरा जिनको कहते हैं, फिरंग्स जिनको हम कहते हैं, तो वो कॉकेजियन रेस हैं। तो कॉकेजियन रेस के या फिर अर्बन मिडिल क्लास लोगों के ही सैंपल्स हैं। तो इस वजह से ये इंडिया के पॉपुलेशन को राइटली रिप्रेजेंट नहीं करती। तो इसीलिए क्या करना है, इंडिया के दस हजार लोगों का जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट के तहत जीनोम सीक्वेंसिंग करनी है। तो करीबन दो सौ अड़तीस करोड़ का खर्चा होगा। कोई बात नहीं, सरकार करेगी, हमारा क्या है, ठीक है। तो ये पर्पस है। इससे क्या हो जाएगा, तो जैसा कहते हैं ना, Indian population is susceptible to diabetes, वैसे Indian population is susceptible to certain types of cancer. तो ये सब जो हम कहते हैं, तो एक बार जीनोम सीक्वेंसिंग हो जाएगी तो पक्का पक्का पता चल जाएगा, हाँ इंडियन जीनोम, इंडियन जो जीनोम का जो डेटा है उससे हमें पता चल जाएगा कि हाँ भाई जो इंडियन पॉपुलेशन है उसमें एक पर्टिकुलर जीनोम सीक्वेंस ऐसी है जो इनको टाइप वन डायबिटीज से ससेप्टेबल बनवाती है, कार्डियोवैस्कुलर डिजीज से ससेप्टेबल बनाती है। तो ये सब हमें पता चल जाएगा। तो कल को हम प्रेसिजन मेडिसिन बना सकते हैं। <coughs> तो आप अगर देखें, आप अगर देखें तो जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट का ही सीएसआईआर ने लास्ट ईयर क्या किया था, हजार इंडियन का जीनोम सीक्वेंसिंग किया था। कौन से प्रोजेक्ट के अंदर? इंडीजेन। तो ये भी याद रखिएगा, इंडीजेन भी याद रखिएगा, सीएसआईआर ने किया था, council for scientific and industrial research. तो ठीक है, ठीक है, नेक्स्ट याद रखिएगा, तो आपको मालूम ही है। तो इससे क्या होगा, हमारी साइंटिफिक अंडरस्टैंडिंग ऑफ इवोल्यूशन भी होगी। तो इंडियन पॉपुलेशन में जब हम बायोलॉजिकली समझेंगे इवोल्यूशन कैसे हुई है, कितना परसेंट ऑफ हमारा डीएनए निएंडरथल्स का है, कितना परसेंट ऑफ होमोसेपियंस में इन इंडिया में जो रह रहे हैं उनमें कितना परसेंट ऑफ डीएनए किसी और ह्यूमन स्पीशीज से आया है, तो ये सब बायोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग ऑफ इवोल्यूशन भी हमारी क्लियर होगी। Likewise sociological understanding of evolution भी क्लियर होगी, यानी कि कितने परसेंट ऑफ इंडियन, जैसे कहते हैं ना अलग अलग वेव्स ऑफ माइग्रेशन में आए हैं, तो सोशियोलॉजिकली एक बहुत बड़ा डिबेट चल रहा है कि इंडिया में जो आर्यंस आए थे वो अलग थे, कुछ कहते हैं जो ऐसा यूरोपियन मिथ है कि जो आर्यंस कहीं से आए थे, आजकल के जो सोशियोलॉजिस्ट हैं वो कहते हैं नहीं आर्यंस ऐसा कुछ, ये इन्वेजन वाली थ्योरी गलत है। तो ये सब भी क्लियर हो जाएगी अगर जब हमारा जीनोम इंडिया प्रोजेक्ट डीएनए का डेटा बता देगा। वर्ल्ड ओवर हो चुका है, सीएसआईआर ने लास्ट ईयर ये स्टार्ट किया था 1000 इंडियंस के लिए, इसको ये पायलट प्रोजेक्ट की तरह रन किया गया था श्वेता जी, 1000 इंडियंस के लिए हुआ था। अब ये 10,000 के लिए किया जाएगा, 10,000 लोगों के लिए इसको आगे बढ़ाया जाएगा। तो बजट में भी इसके लिए पैसे दिए आवंटित किए गए हैं, तो ये आपको जानना है। तो इसके यूजेज क्या है आप जान लीजिए, जेनेटिक डिजीजेज इन सबको भी आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा और evolution biological as well as sociological पता चल जाएगी। From Russia according to Bal Gangadhar Tilak, उस टाइम की जो अप्रोच थी वो अलग थी, आज के टाइम में बदली है। ठीक है, हाँ, human genome project world over हुआ था, उसका दर्पण सही कह रहे हैं आप, उसका इंडिया पार्ट नहीं थी, यहां पर जान लीजिए, यहां पर लिख लीजिए। एक ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट हुआ था वर्ल्ड ओवर, उसका इंडिया पार्टिसिपेंट नहीं थी उसमें। चलिए next is GM crops. GM crops, तो जीएम क्रॉप्स के बारे में हम कुछ जानेंगे। तो सबसे पहले तो अपने यहाँ जो कॉटन यूज होता है वो कौन सा कॉटन है? BT cotton. BT cotton, तो बीटी कॉटन तो यूज अलाउड है और फार्मर यूज करते हैं, लेकिन महाराष्ट्र में क्या हुआ कि पिंक बॉलवर्म फैलने लगा, है ना, पंजाब में, महाराष्ट्र में पिंक बॉलवर्म फैलने लगा, तो किसानों ने चोरी छुपे एक नया प्रकार का बीटी कॉटन, जो कि herbicide tolerant variety of BT cotton है, जिसे हम कहते हैं, जिसे हम कहते हैं कहां गया वो जीएम थ्री, बीजी कॉटन थ्री, जिसे हम कहते हैं बीजी कॉटन थ्री, वो किसानों ने चोरी छुपे ग्रो करना स्टार्ट करवा दिया। तो तेजी से वो ग्रो करने लगे। तो इसी पे जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने कहा कि ये जो आप ग्रो कर रहे हो ये इलीगल है। क्यों? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने अब तक बीजी कॉटन थ्री को, बीजी कॉटन थ्री को स्टडी नहीं किया है, स्टडी नहीं किया है। तो आइए इसको समझते हैं। <laughs> तो इसको अगर हम समझते हैं, आइए, तो जीएम क्रॉप अगर आप देखें तो क्या होती है, तो नॉर्मल जेनेटिक मैनिपुलेशन तो इंसान आदम जाति से कराता आया है जब से वो एग्रीकल्चर सीखा है। आज से आठ हजार नौ हजार साल पहले से वो वीट को, राइस को डोमेस्टिकेट किया था, तब से वो एग्रीकल्चर जानता है। तो बेसिकली घास को, ग्रास को डोमेस्टिकेट करके इंसान ने वीट बनाया, तो वो भी क्या थी, एक जेनेटिक मैनिपुलेशन था। क्या किया, अलग अलग ग्रास के वैरायटी को क्रॉस करता गया और एक वीट वाले टाइप का ग्रास कन्वर्ट हो गया। तो ये कई जनरेशन में हुआ, ये कई जनरेशन में हुआ। लेकिन आज इंसान जो जेनेटिक मैनिपुलेशन कर रहा है वो हाई एंड टेक्नोलॉजी से कर रहा है। तो अब तक जो क्रॉसिंग हुई है, एक फैमिली के क्रॉप्स को ही क्रॉस करवाया गया और उन्हीं के जो उन्हीं के जो ट्रेट्स थे वो पास ऑन हुए। लेकिन अब क्या कर रहा है इंसान, अब इंसान लैब में कोई पर्टिकुलर डीएनए का जो कोड है वही काम का है, तो उसको काटता है, उसको लेता है, कॉटन के डीएनए में उसको ऐड कर देता है या फिर किसी भी टारगेटेड क्रॉप में। तो ये क्या हो रहा है, लैब में हो रही है। ये नेचर के द्वारा अलाउड नहीं था। तो नेचर जो अलाउ नहीं करती है वैसी जेनेटिक मैनिपुलेशन अब कैसे हो रही है, अब कैसे हो रही है? तो जेनेटिक मैनिपुलेशन ये वाली, जब हम कहते हैं ना जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप, तो ये वाली जेनेटिक मैनिपुलेशन हो रही है। तो जीएम क्रॉप आप अगर देखें तो इसमें एक जीन आर्टिफिशियली इंसर्ट हो जाता है किसी और स्पीशीज से, सो that उस स्पीशीज की कोई प्रॉपर्टी उसको मिल जाए, लाइक पेस्ट रेजिस्टेंट, कोई पर्टिकुलर पेस्ट उसका बाल भी बांका ना कर पाए, लाइक पिंक बॉलवर्म। कॉटन को बनाया गया था बीटी कॉटन, तो बनाया गया था तो बॉलवर्म उसको इन्फेक्ट नहीं कर सकती थी। Next, herbicide tolerant. Herbicide tolerant क्या होता है? कितना भी हर्बिसाइड डालो पौधे को कुछ नहीं होगा। हर्बिसाइड क्या है?
छोटे छोटे हर्ब्स जो कि अगर आपने कोई प्लांट लगाया, साथ में कोई छोटे और प्लांट्स, वीड जिनको हम कहते हैं, वो ग्रो कर जाते हैं, तो वो स्प्रे कर दो तो हर्बिस वो सारे वीड्स मर जाएंगे और अपना जो टारगेट प्लांट है वो सर्वाइव करेगा। क्यों? क्योंकि वो हर्बिसाइड टॉलरेंट है। तो ये भी हम क्या कर सकते हैं, जेनेटिकली मॉडिफाई करके उसमें ये वाले डीएनए भी, जीन्स भी डाल सकते हैं। वैसे ही ड्रॉट रेजिस्टेंट बना सकते हैं। कोई बात नहीं पूजा जी, अभी टॉपिक थोड़ी ही आगे बढ़ी है, आगे बढ़ रहे हैं। तो इंडिया में इस वक्त जो जीएम क्रॉप परमिटेड है वो कौन सी परमिटेड है? बीटी कॉटन परमिटेड है। <clears throat> अगर आपको कल्टीवेशन करनी है और किसी भी क्रॉप की तो आपको परमिशन चाहिए किसका? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी का। तो ये ministry of environment forest and climate change के अंदर एक बॉडी है। क्या करती है? कोई भी कोई भी कोई भी अगर आपको जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म को ग्रो करना है, चाहे फील्ड ट्रायल के लिए ही करना है, तो उसके लिए भी परमिशन लेना होगा। किससे? जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी से। तो एक प्रॉपर रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है। जीएम क्रॉप्स को अगर यूज करना है तो अप्रूवल चाहिए जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी से। किसके तहत? किसके तहत? तो ये वाला रूल है, rules for the manufacture and storage of hazardous micro organisms, genetic comma genetically engineered organisms और सेल्स। किसके तहत? एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के तहत। ये दो चीजें याद रखिएगा। Genetic engineering appraisal committee permission देती है और किसके तहत है? Environment protection act. <clears throat> Yes. तो हुआ क्या, हुआ क्या, तो हुआ क्या, पंजाब, महाराष्ट्र, इंडिया में 90% से ज्यादा फार्मर्स जो कॉटन ग्रो करते हैं वो कौन सा कॉटन है? बीटी कॉटन है। क्या खासियत थी बीटी कॉटन की? तो बीटी कॉटन को बनाया गया था बैक्टीरिया का, बैक्टीरिया का डीएनए, बैक्टीरिया का क्राई वन एसी वाला जीन डाला गया था कॉटन में, कॉटन में। इसके डालने से क्या हो गया था? नॉर्मल कॉटन में तो जो पेस्ट होते हैं लाइक पिंक बॉलवर्म बहुत कॉमनली लगती है और कॉटन बर्बाद हो जाता है। तो इसी वजह से अब किसान को क्या करना होता है? पेस्टिसाइड स्प्रे करना होता है बहुत ज्यादा। तो किसान को खर्चा होता है बहुत ज्यादा, तो और साथ में उसकी सेहत भी खराब हो जाती है जब वो इतना ज्यादा स्प्रे करता है पेस्टिसाइड। तो इसी के लिए जीएम कॉटन आया। तो इसमें क्या हो गया, बैक्टीरिया में एक पर्टिकुलर डीएनए थी क्राई वन ए सी और क्राई टू ए बी, ये जीन अगर कॉटन में चली जाए तो कॉटन क्या हो जाएगा, उसको पिंक बॉलवर्म खराब नहीं कर पाएगी। तो दो जनरेशन तीन जनरेशन तक तो ये चला और बॉलवर्म अटैक कॉटन पे नहीं होता था। लेकिन अब क्या हो गया, अब क्या हो गया, धीरे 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 जो बॉलवर्म थे वो क्या हो गए, वो रेजिस्टेंट हो गए इन जीन से। तो अब उनको कॉटन के जीन से कुछ नहीं होता था और अब वो अटैक करने लगे। तो पिंक बॉलवर्म बहुत ज़्यादा तेज़ी से पंजाब वाले रीजन में, महाराष्ट्र के रीजन में कॉटन में फैलने लग गया, तो किसानों को बहुत ज़्यादा नुकसान हो गया। तो इसीलिए इस बार महाराष्ट्र में किसानों ने क्या किया, उनको हवा लगी कि एक नया जीन, एक नया कॉटन है, हर्बिसाइड टॉलरेंट बीटी कॉटन, ये लगाओगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसको आप हर्बिसाइड, इसको आप ग्लाइ नॉर्मल बीटी कॉटन में ग्लाइफोसेट डालोगे, एक हर्बिसाइड है, तो वो कॉटन मर जाएगा। लेकिन जब किसानों को हवा लगी कि एक नया हर्बिसाइड टॉलरेंट बीटी कॉटन आया है और उसको, उसको ग्लाइफोसेट भी डालोगे तो उसे कुछ नहीं होगा, तो किसानों ने क्या किया, इसको तेजी से ग्रो करने लगे। और इस वर-, ये जो कॉटन था <clears throat> तो ये क्या हो गया, तो ग्लाइफोसेट का छिड़काव इसमें अलाउ हो गया। तो इस वाले कॉटन में ग्लाइफोसेट का छिड़काव हो सकता है और ग्लाइफोसेट से क्या होता है, पिंक बॉलवर्म वाले वीड्स मर जाते हैं और अपना कॉटन बच जाता है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम क्या है, हाँ, विंड की डायरेक्शन का हिसाब रखना पड़ता है। बहुत सारे किसान रिसेंटली क्या हुए थे, क्या हुए थे, काफी किसानों की जान चली गई थी खेत में ये ग्लाइफोसेट डालते टाइम। तो, तो इसलिए ग्लाइफोसेट इंडिया में टी एंड नॉन क्रॉप वगैरह यूजेज के लिए अलाउड है, लेकिन ये किसान क्या करने लगे, ये H T B T cotton use करने लगे। तो ये जो जीएम कॉटन है, ये जो जीएम कॉटन है, इसमें एक स्पेशल जीन भी है, C P four E S P S gene. तो ये क्या करती है, ये इसको पिंक बॉलवर्म से भी रेजिस्टेंट बनाती है। मतलब पिंक बॉलवर्म के लिए आप छिड़काव पेस्टिसाइड का कर सकते हो। तो ये समझ आया, ये समझ आया क्या कहानी है। तो किसानों ने इसका इस्तेमाल किया है। रिसेंटली महाराष्ट्र ने herbicide tolerant variety of BT cotton का, जो कि सरकार ने बैन कर रखा है, जब उसका इस्तेमाल किया तो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी ने कहा कि भाई ये करना गलत है, ऐसा मत करो। चलिए, तो <clears throat> GM में ही अगला टेक्नोलॉजी है गोल्डन राइस। तो इसको डेवलप किया है इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने। कहां पर है ये? तो international rice research institute Philippines में है, फिलीपींस में है, फिलीपींस में है। तो गोल्डन राइस क्या है? गोल्डन राइस आप अगर देखो तो एक जेनेटिकली मॉडिफाइड राइस है, जीएम राइस है। क्या करता है ये राइस? ये राइस आप अगर देखो तो इस राइस में एक एक्स्ट्रा जीन डाल दिया है। कहां से ये जीन डाला गया है? बैक्टीरिया से डाला गया है। इस जीन के डालने से राइस को क्या होता है?
ये प्रो विटामिन ए बना पाता है। प्रो विटामिन ए जो कि बीटा कैरोटीन है वो बना पाता है। और ये बीटा कैरोटीन से प्रो विटामिन ए से क्या होता है, ये प्रो विटामिन ए जब बॉडी में जाती है तो बॉडी विटामिन ए बना पाती है। कहां पाया जाता है प्रो विटामिन ए? कैरेट्स में, ऑरेंजेस में, तो ये सारे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स में पाया जाता है। तो अब क्या कर दिया है, अब क्या हो गया है, तो राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट ने चावल में ही ये वाला जीन डाल दिया है। तो अब चावल क्या कर रहा है, खुद ही प्रो विटामिन ए सिंथेसाइज करने लगा है। तो एक बार अगर बॉडी एब्जॉर्ब कर लेगी तो विटामिन ए बना पाएगी। तो यही कैरेट को ऑरेंज कलर भी बनाती है। कैरेट को ऑरेंज कलर कौन देती है, तो प्रो विटामिन ए देती है। ऑरेंज में विटामिन सी होता है, विटामिन ए ज्यादा नहीं होता। कैरेट्स, कैरेट्स। तो प्रॉब्लम क्या है ना, इंडिया में विटामिन ए की बहुत ज्यादा डेफिशिएंसी है, बहुत ज्यादा डेफिशिएंसी है। तो उससे क्या होता है, विटामिन ए, अब देखिए गरीब आदमी फल सब्जी तो नहीं खा सकता, वो बेचारा क्या खाता है, चावल खा लेता है, रोटी खा लेता है और दाल वगैरह मिल गई तो किस्मत है तो खा लिया, अदरवाइज आप देखोगे तो सब्जी वगैरह तो नहीं मिलती, तो विटामिन ए की कमी हो जाती है। तो बच्चों में क्या हो जाता है, इस वजह से ब्लाइंडनेस हो सकती है, ब्लाइंडनेस हो सकती है। तो कई बार तो <clears throat> इससे अपना इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, तो बच्चों में डायरिया वगैरह, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, मीजल्स बहुत तेज़ी से फैल जाती है। तो इसीलिए विटामिन ए डेफिशिएंसी को दूर करना है तो क्या करना है, गोल्डन राइस इनकॉर्पोरेट करना होगा। बांग्लादेश ने तो सक्सेसफुली इसका फील्ड ट्रायल अलाउ कर दिया है, इंडिया में अब तक नहीं हुआ है। तो रिसर्च कहती है कि एक कप ऑफ गोल्डन राइस आपको आपके डेली रिक्वायरमेंट की आधी विटामिन ए मिल मिलवा देगी, प्रोवाइड कर देगी, प्रोवाइड कर देगी। तो गोल्डन राइस नॉर्मल तरीके से उगाया जाता है, कोई अलग तरीका नहीं है उगाने का। पानी की खपत भी एक तिहाई तक कम है इसमें। और नंबर थ्री आप देखें तो इसका एक ही ड्रॉबैक है कि एक बार गोल्डन राइस बना दिया आपने, खेत से हार्वेस्ट कर लिया, तो तीन महीने में उसको खा लें, नहीं तो क्या होगा, इसके न्यूट्रिएंट्स खराब होने लग जाते हैं, तो इसकी न्यूट्रिशन कम होने लगती है। तो तीन महीने के अंदर इसे खाना है। इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट क्या है, एक इंडिपेंडेंट एनजीओ वाली इंस्टीट्यूट है। किसने बनाया था, तो 1960 में फोर्ड और रॉकफेलर फाउंडेशन ने बनवाया था। हेडक्वार्टर कहाँ है, फिलीपींस में है।
तो वैसे ही अब इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट कुछ करेगी तो वेस्ट बंगाल पीछे थोड़ी रहेगी। तो उसने क्या किया है, उसने भी एक राइस वैरायटी बनाया है जो आर्सेनिक कंटामिनेशन से रेजिस्टेंट हो। क्यों? वेस्ट बंगाल में आर्सेनिक पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, तो ये वाली जो राइस वैरायटी है मुक्तोश्री, ये आर्सेनिक कंटामिनेशन के बावजूद भी ग्रो कर सकती है। यूपीपीएससी में ये सवाल था, मैंगो में विटामिन ए, वाह, ओके ओके, मैंगो में विटामिन ए बहुत ज़्यादा होती है, ऐसा है, मुझे नहीं मालूम था ये, I will be honest. तो विटामिन ए मुझे मालूम था मैंगो में बहुत सारे विटामिन है, लेकिन विटामिन ए है सबसे ज़्यादा, ये वाला स्टेटमेंट पे मुझे थोड़ा डाउट है। मैं तो गाजर सोचता, कैरेट हमेशा से यही सिखाया गया है, कैरेट, कैरेट खाओ आंखें तेज हो जाएंगी। चलिए next is Indian initiative on biogenome sequencing. तो ये क्या है, ये क्या है, पर्पस क्या है कि इंडिया में जितने भी प्लांट एनिमल के स्पीशीज हैं उनके जेनेटिक इंफॉर्मेशन को डिकोड कर देना है। A T G C, A T G C सबका सबका लिख के एक डेटाबेस बना लेना है। किसके तहत? Indian initiative on earth biogenome sequencing. कहां पर हो रहा है? तो Jawaharlal Nehru tropical botanic garden and research institute में हो रहा है। कहां पर है ये? केरला में है, केरला में है। तो आप अगर देखेंगे, आप अगर देखोगे तो आर एन डी ऑर्गेनाइजेशन है, 1979 में सेटअप की गई थी, तो भारत सरकार की एक इंस्टीट्यूट है। क्या करेगी ये आई आई ई बी एस? जितने भी प्लांट एनिमल हैं पृथ्वी में और इंडिया में, उनका जेनेटिक जीनोम सीक्वेंसिंग किया जाएगा, जीनोम सीक्वेंसिंग किया जाएगा। तो प्रोजेक्ट किसका पार्ट है? अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट। तो अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट हो रही है, अर्थ बायोजीनोम प्रोजेक्ट, उसका इंडिया वाले पार्ट का क्या नाम है? Indian initiative, Indian initiative on earth biogenome project, ये याद रखिएगा। तो earth biogenome project world over हो रही है, उसका इंडियन वाला भाग है Indian initiative on earth biogenome project. क्या किया जाएगा? जितने भी प्लांट और एनिमल इंडिया में पाए जाते हैं सबका जीनोम सीक्वेंसिंग कर दिया जाएगा। तो सबसे पहले तो हजार स्पीशीज ऑफ प्लांट और एनिमल को पकड़ा गया है जिनका इनिशियल फेज में सीक्वेंसिंग होगी। तो ये अगले पाँच साल तक होगा और करीबन साढ़े चार सौ करोड़ का खर्चा बैठेगा।
तो इससे क्या फायदा होगा? इससे इंडेंजर्ड स्पीशीज, काफ़ी इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट स्पीशीज हैं, तो उन सबको, उन सबको क्या किया जाएगा, उन सब का एक डेटाबेस मिल जाएगा, A T G C A T C G. तो कल को कोई स्पीशीज मर भी जाए तो अगर जेनेटिक कोड रहेगा तो कल को शायद आप उसे इंजीनियर कर सकते हो, बना सकते हो, या उसमें आने वाली बीमारियों को पकड़ सकते हो, है ना, लैब में बना सकते हैं। वैसे ही बायोपायरेसी को भी प्रिवेंट करेगा। क्या हुआ बायोपायरेसी? कि इंडिया में पाया जाने वाला कोई भी प्लांट और एनिमल है उसका इस्तेमाल किया जा रहा है, उसके जेनेटिक कोड का इस्तेमाल किया जाए विदाउट इंडिया को कंपनसेशन प्रोवाइड किए, वो क्या कहलाएगा? बायोपायरेसी। बायोपायरेसी स्टक तो नहीं हुआ है, बढ़िया चल रहा है, ठीक है। तो बायोपायरेसी को भी चेक करने में इसका रोल होगा। तो ये याद रखिएगा, इंडियन इनिशिएटिव क्या है? Indian initiative on earth biogenome sequencing. सारे, सारे जीव जंतु जो इंडिया में पाए जाते हैं उनका जीनोम सीक्वेंसिंग करना है। तो जीनोम क्या होता है आपको बता दिया गया है। डीएनए जो किसी भी ऑर्गेनिज्म का कंप्लीट सेट ऑफ डीएनए है उसे कहते हैं genome. Exact order of base pair A T G C A T C G जो कोडिंग है वो कहेंगे क्या है उसका, जीनोम सीक्वेंसिंग है। तो हर प्लांट और एनिमल की जब हम बात कर रहे हैं तो हर प्लांट और एनिमल नहीं, हर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म की बात हो रही है। तो ऑर्गेनिजम्स जो हैं, सेल्स दो प्रकार के डिवाइडेड होते हैं, एक होता है प्रोकैरियोट, एक होता है यूकैरियोट। प्रोकैरियोट पुराने जमाने वाला सेल, यूकैरियोट थोड़ा एडवांस्ड सेल होता है। क्या होता है उसमें यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म? ये वो ऑर्गेनिज्म है जिसका सेल, जिसका सेल अगर आप देखोगे एक उसमें न्यूक्लियस हो और जितने भी अलग-अलग ऑर्गेनेल्स होते हैं वो क्या हो, किसी एक मेम्ब्रेन के अंदर हो। जैसे सेल बनाया आपने तो एक मेम्ब्रेन है, उसके अंदर मान लीजिए एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, फिर वैसे ही एक माइटोकॉन्ड्रिया भी एक ऑर्गेनेल, एक प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, तो ये क्या कहलाएगा, यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म। प्रोकैरियोटिक सेल देखेंगे तो इसमें ट्रू न्यूक्लियस नहीं होता और ऑर्गेनेल्स मेम्ब्रेन के अंदर नहीं होते। तो ये क्या करेगा Indian initiative on earth biogenome sequencing, जितने भी यूकैरियोटिक बायोडाइवर्सिटी है अगले 10 साल में उनको सीक्वेंस करके एक डेटाबेस बना देगा, एक डेटाबेस बना देगा। तो इसके साथ आपका बायोटेक्नोलॉजी हुआ खत्म, बचा है कुछ स्पेस वाला तो उसे अब हम करेंगे। रॉस्पिन आपको पीडीएफ Telegram Channel पे मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए आपको, अच्छा you can not understand in Hindi, तो रॉस्पिन आई वुड सजेस्ट Look at the description, at the description of this video you will find a link where the Telegram channel has been embedded, so you can download the PDF from that particular Telegram channel. समझ नहीं आ रहा श्वेता जी? ओके ओके ओके, अरे बड़ा सिंपल है बाबा, आपको यूकैरियोट प्रोकैरियोट नहीं भी याद रहे चलेगा। ये क्या कह रहा है, बस इतना समझिए, बैक्टीरिया का जो सेल है वो प्रोकैरियोटिक है और जो एडवांस्ड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, प्लांट्स, एनिमल्स, हमारे काम के, वो उन सब का सेल कैसा होता है, यूकैरियोटिक होता है। तो इंडियन इनिशिएटिव क्या करेगा ऑन अर्थ बायोजीनोम सीक्वेंसिंग, वो क्या करेगा, जितने भी काम की बायोडाइवर्सिटी है, चाहे प्लांट हो चाहे एनिमल हो, उनके जीनोम को सीक्वेंस करके एक डेटा बना लेंगे कि हाँ इंडियन बंगाल टाइगर है तो बंगाल टाइगर का जीनोम कुछ ऐसा है, A T G C C G A T, इस प्रकार से पूरा सीक्वेंस कर दिया। इंडिया में पाया जाने वाला ल्यूपस कैनिपस, कैनस, कैनस, ल्यूपस कैनस, कैनिन ल्यूपस जो भी है, बेसिकली अपना देसी कुत्ता हो सकता है, तो अलग अलग डॉग है, तो इंडिया में पाया जाने वाला डॉग उसका कोड कुछ ऐसा है, लायन है उसका कोड कुछ ऐसा है, नीम का पेड़ है उसका कोड कुछ ऐसा है। तो ये सब का डेटाबेस बन जाएगा। तो इंडिया में जितनी भी बायोडाइवर्सिटी है काम की, उन सब की डेटाबेस बनती जाएगी। तो ये ग्लोबल इनिशिएटिव है, ये ग्लोबल इनिशिएटिव है अर्थ बायोजीनोम सीक्वेंसिंग के नाम से। उसका इंडिया वाले भाग का क्या नाम है, Indian initiative on earth biogenome sequencing. अब समझ आया? अब समझ आया? तो आने वाले पांच साल में सिर्फ हजार स्पीशीज को पकड़ा गया है, धीरे धीरे और स्पीशीज की जीनोम सीक्वेंसिंग की जाएगी, की जाएगी। कुछ अलग थोड़ी ही है, जैसे इंसानों का चल रहा है वैसे ही अब जानवरों का, पेड़ पौधे का भी होना है, है ना, कुछ अलग नहीं है। ठीक है, चलिए, तो लास्ट टॉपिक यही था बायोटेक्नोलॉजी में। इसके बाद कुछ स्पेस रिलेटेड टेक्नोलॉजी है जिसे हमें करना है। तो समझ आया? ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए, स्पेस रिलेटेड टेक्नोलॉजी में पहला है ब्लैक होल। तो एक बाइनरी ब्लैक होल मर्जर को ऑब्जर्व किया गया है और जब ये मर्जर हुआ तो ग्रेविटी वेव्स जनरेट हुई थी।
तो सबसे पहले तो ब्लैक होल कैसे बनते हैं? तो जो सन से सन से जो 3.2 टाइम से भी ज्यादा भारी होते हैं, यानी जो बड़ा वाला स्टार होता है वो स्टार जो सन से 3.2 टाइम से ज्यादा भारी हो, यानी बड़ा वाला स्टार हो, तो वो स्टार क्या होता है? वो जब स्टार की फ्यूल खत्म हो जाती है तो वो स्टार एक फटता है, फट के सुपरनोवा बनाता है, फिर सुपरनोवा बना के बाद में डेंस वो फिर श्रिंक करके इस स्टार की सारी की सारी मास, सारा का सारा मास एक डाइस, जितने डाइस होता है जिसको हम लूडो खेलते हैं डाइस, कुछ उतने बड़े से ऑब्जेक्ट में पूरे के पूरे सन का मास क्या हो जाएगा? स्टोर हो जाएगा। यानी कि सन जितना मास छोटे से ऑब्जेक्ट में स्टोर्ड है, तो क्या हो जाएगा? इसकी ग्रेविटी फील्ड क्या होगी? इसकी ग्रेविटी बहुत ज्यादा होगी। तो ब्लैक होल क्या है? बेसिकली एक ऐसा स्पेस है, स्पेस में स्पेस में वैसी एक जगह है जहां पर ग्रेविटेशन पुल इतनी ज्यादा है कि लाइट भी टकराए तो लाइट भी उसमें फंस जाएगी, लाइट भी इससे निकल नहीं पाती। तो वहां पे लाइट भी क्या होगी, मारोगे लाइट या कोई भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम जाएगा तो वो एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि ग्रेविटी बहुत ज्यादा है। तो ये तो हुआ साधारण ब्लैक होल। लेकिन कुछ बाई कुछ प्राइमोर्डियल ब्लैक होल भी होता है। प्राइमोर्डियल ब्लैक होल, प्राइमोर्डियल यानी अर्लियर, पुराना, पुराना प्राइमोर्डियल। तो ये वो ब्लैक होल है, वो तब बना था जब यूनिवर्स जस्ट बनी थी। तो अर्ली टाइम का ब्लैक होल, बिल्कुल अर्ली, यूनिवर्स जब जस्ट बनी थी तो उससे जो ब्लैक होल बना था उसको कहते हैं primordial black hole, primordial black hole. ठीक है, तो एल्बर्ट आइंस्टाइन ने थ्योरी दी थी ब्लैक होल की 1915 में। 2019 पहली बार नासा ने पहली बार ब्लैक होल की तस्वीर रिलीज की थी, किससे? इवेंट होराइजन टेलीस्कोप के माध्यम से। तो प्राइमोर्डियल ब्लैक होल अगर आप देखोगे ये कब बना था? जब यूनिवर्स जस्ट बनी थी। तो early stage of big bang theory में, यानी hot stage of big bang theory के हॉट फेज में क्या बना था? जो ब्लैक होल बना था उसे कहते हैं प्राइमोर्डियल ब्लैक होल। तो ये क्या हो सकता है? बड़ा हो सकता है लगभग 3000 किलोमीटर जितना, या फिर एक एटम के न्यूक्लियस जितना छोटा भी हो सकता है।
तो क्या हुआ है, बाइनरी ब्लैक होल मर्जर हुई है। तो ये क्या होता है बाइनरी ब्लैक होल? दो ब्लैक होल हो जो दोनों एक दूसरे के ऑर्बिट में एक दूसरे को खींच रहे हो, तो उस दौरान क्या होगा, जब दो ब्लैक होल आपस में घूमते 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 फाइनली टकराएंगे तो क्या होगा, बाइनरी ब्लैक होल मर्जर होगा। ठीक है, तो जब ये मर्जर होगा तो बहुत ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी और वो ग्रेविटेशनल वेव्स की तरह रिलीज होती है। ठीक है, तो ये समझ आया black hole, primordial black hole, binary black hole, ये चीजें क्लियर हुई। तो दो ब्लैक होल दोनों एक दूसरे के चारों तरफ घूमेंगे तो उसे क्या कहेंगे, बाइनरी ब्लैक होल। और फाइनली घूमते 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 ये मर्ज हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, बाइनरी ब्लैक होल मर्जर हो जाएगा। बहुत बढ़िया। Next is, next is <clears throat> gravitational waves क्या होती है? तो gravitational waves basically space time, आपको स्टार्टिंग में ही मैंने बताया था, स्पेस टाइम का एक रबर की शीट की तरह इमेजिन कीजिए, तो उस स्पेस टाइम में जो रिपल्स होते हैं, जैसे च-, चादर को मैं अगर खींच के उठाऊं तो उसमें कैसे रिपल्स बनते हैं, तो स्पेस टाइम में चलने वाले वैसे ही रिपल्स को कहते हैं ग्रेविटेशनल वेव्स। तो आपको जानना है 2015 में, 1916 में एल्बर्ट आइंस्टाइन ने प्रेडिक्ट किया था थियोरेटिकली कि कुछ ग्रेविटेशनल वेव्स होते हैं। ये डिटेक्ट हुए 2015 में by laser interferometer gravitational wave observatory, LIGO. LIGO lab है कहां पे, यूएस में है, तो वहां पर जाके इसको डिटेक्ट किया गया था। Sir I am in class 12, interested in CSE, how should I start preparing science and tech? अखबार पढ़िए, अभी ट्वेल्थ में इस वक्त कोई टाइम नहीं है, अखबार पढ़िए, है ना, टाइम पढ़िए। यस, उस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि न्यूज़ में था ये, तो इस पर तो सवाल आना ही आना था। तो कीप गोइंग ऑन, अभी न्यूज़पेपर पढ़िए, एक बार ग्रेजुएशन में आ जाइएगा, फिर तेजी से स्टार्ट कीजिएगा अपनी प्रिपरेशन, है ना। चलिए, next is sunspot cycle. Sunspot cycle तो आईसर कोलकाता के साइंटिस्ट ने आइडेंटिफाई किया है। सेकेंड ईयर कॉलेज प्रिया, तो आपके लिए तो वो बहुत हाई टाइम है, स्टार्ट कीजिए, बिल्कुल बढ़िया टाइम है, यही टाइम है प्रिपरेशन स्टार्ट करने की। कॉलेज का टाइम अक्सर हम बर्बाद कर देते हैं, कुछ काम करते नहीं हैं एंड पढ़ते भी नहीं हैं, तो कम से कम आप ये सबसे अच्छी टाइम है जब टाइम भी होती है और आप पढ़ भी सकते हैं। उसके बाद क्या हो जाता है कि नौकरी वगैरह में टाइम थोड़ी लिमिटेड हो जाती है, तो कॉलेज का वक्त सही है, उसको इस्तेमाल करें प्रिया, प्रिया एंड यूपीएससी के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें।
चलिए <clears throat> next है सन। देखिए नॉर्मल पोजीशन है सन का, वक्त बीतता जा रहा है, एक साल दो साल, देखिए धीरे धीरे स्पॉट बनना शुरू हुए, चार साल पांच साल आते आते ये जो स्पॉट हैं इनकी मात्रा देखिए कितनी ज़्यादा बढ़ गई, फिर धीरे धीरे वापस कम होने लगेंगे। तो ये क्या है, सन स्पॉट साइकिल है। अभी सन क्या है, इसमें दाग नहीं है, अचानक से दाग बनने लगे, दाग की मात्रा बढ़ती जा रही है। इन्हीं दाग से आप देखेंगे तो कैसे एनर्जी इजेक्ट होती है, देखा आपने स्पॉट से कैसे एनर्जी इजेक्ट हो रही है। तो ये चीजें हैं सन स्पॉट। पहले भी बताया है, अच्छा हाँ आपको कभी तो बताया है, सबने वही किया श्वेता जी, आप अकेली नहीं हैं, योर्स ट्रूली, हम सब ने किया है ये। तो मैंने तो कॉलेज के बाद नौकरी का टाइम भी बहुत चिल मारा है। <laughs> तो चलिए चलिए चलिए, ये सब बातें रिग्रेट वाली बातें नहीं। चलिए आगे देखें तो सन स्पॉट क्या है। तो सन के सरफेस पे जो डार्क स्पॉट्स होते हैं उनको कहते हैं सन स्पॉट। ये क्या होता है सन में, ये वो पोजीशन है जहां पे सन की जो टेम्परेचर है वो क्या है, ठंडी होती है, कूलर होती है, कूलर होती है, ठंडी होती है। और सन का सरफेस क्या होता है यहाँ पे, रिलेटिवली ठंडा होता है। क्यों ठंडा होता है? क्योंकि भैया सारा हीट वो मैग्नेटिज्म, प्लाज्मा और एनर्जी के फॉर्म में निकाल देता है, इजेक्ट करता है। तो सारा हीट अगर निकाल देगा, एनर्जी निकाल देगा इन स्पॉट से, तो जाहिर सी बात है ये स्पॉट क्या हो जाएंगे, ठंडे हो जाएंगे, ठंडे हो जाएंगे। <clears throat> तो इसमें अगर आप देखें तो सनस्पॉट एक्टिविटी अगर आप देखो तो इसके साथ क्लाइमेट का भी इंपैक्ट होता है। 1645 से 1750 अगर हम देखें तो सनस्पॉट एक्टिविटी रुक गई थी, होनी ही रुक गई थी। तो उस दौरान क्या हुआ था, अर्थ में हीट क्या हुई थी, कम आई थी। अर्थ में हीट कम आई थी तो एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर हुआ था। कैसे भाई, कैसे कैसे? तो अगर सनस्पॉट की मात्रा ज्यादा हो जाएगी, अगर सनस्पॉट की मात्रा ज्यादा हो जाएगी तो क्या हो रहा है, ज्यादा से ज्यादा एनर्जी क्या हो रही है, रेडिएट हो रही है, रेडिएट हो रही है, रेडिएट हो रही है। तो पृथ्वी में पहले की तुलना क्या होगा, ज्यादा एनर्जी आएगी ना, पहले की तुलना ज्यादा एनर्जी आएगी, तो अर्थ क्या होगी, पहले की तुलना ज्यादा गर्म होगी। और जब ये सोलर मिनिमा होगा तब क्या होगा, सनस्पॉट नहीं बन रहा, सनस्पॉट नहीं बन रहा, तो सनस्पॉट नहीं बन रहा यानी एनर्जी सन के अंदर ही पड़ी हुई है, तो अर्थ में कम एनर्जी आ रही है, तो अर्थ में क्या हो जाएगा, कुछ ठंडी हो जाएगी। तो वही हुआ था कब, वही हुआ था, अरे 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 वही हुआ था। आप देखो तो 1645 1750 सनस्पॉट एक्टिविटी रुक गई थी, तो अर्थ में क्या हो गया था, एक्सट्रीमली कोल्ड वेदर हो गया था। तो ये जो सनस्पॉट होती है ये साइकिल में ऊपर नीचे होती है, 11 साल की साइकिल होती है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, तो 1980 में सनस्पॉट की मात्रा बढ़ी, फिर 86 तक घटी और 91 तक आप देखोगे वापस से बढ़ गई। तो ये 11 ईयर का साइकिल है। वापस देखोगे 2012 में फिर बढ़ गई, तो 91 टू 2012, तो दो पीक के बीच में कितना दिन रहता है, 11 ईयर रहती है। तो ये 11 ईयर क्या है, सनस्पॉट साइकिल है। एस्ट्रोनॉमर्स की बात की जाए अब तक 24 साइकिल ऑब्जर्व कर लिए हैं और लास्ट वन देखो तो 2019 में खत्म हो गया था। ट्वेंटी फिफ्थ साइकिल आईसर कोलकाता के साइंटिस्ट को काम धंधा था नहीं, वो क्या कर रहे थे, बैठ के सन को देख रहे थे आराम से। तो एक दिन देखते देखते उनको सन में दिखा, स्पॉट दिख गए, बोले सन में स्पॉट आ गया, यानी ट्वेंटी फिफ्थ साइकिल स्टार्ट हो चुकी है। समझ आया पूरी कहानी? यहां तक की कहानी समझ आई? तो हेलो अनामिका, हेलो अनामिका। तो मोर हीट उतना ही होना चाहिए, सोलर मिनिमा, जब स्पॉट्स ज़्यादा होंगे तो सन कूल होगा कंपैरिजन टू जब स्पॉट्स नहीं होंगे तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा। सन स्पॉट्स, जब स्पॉट्स ज़्यादा होंगे तो सन, सन का सरफेस कूल है। क्यों? क्योंकि वो एनर्जी क्या हुई है, सन ने बाहर फेंक दी है, तो अर्थ में क्या हो रही है, एनर्जी ज्यादा आ रही है। नहीं हुआ? सुनिए सुनिए, फिर से सुनिए। सनस्पॉट वाले में ही कंफ्यूजन हुआ होगा, कब ज्यादा कब कम। तो आइए इसको फिर से समझते हैं। इसी में कंफ्यूजन है, कब सनस्पॉट ज्यादा तो एनर्जी ज्यादा। चलो ठीक है, तो अगर आप देखें ये अपना सन, मान लीजिए इस वक्त इसमें सन स्पॉट्स की मात्रा ज्यादा है, तो ये क्यों है? श्वेता जी आराम से सुनिए, सब कुछ समझ आएगा, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता। ये मैं आप लोगों को पहली बार समझा भी नहीं रहा हूं, है ना, पहली बार समझा भी नहीं रहा हूं, कुछ भी नहीं तो कम से कम तीन चार बार समझा चुका हूं। चलिए, सन में क्या होता है, ग्यारह साल के साइकिल में धब्बे आने शुरू होते हैं, ठीक है। ये देखिए धब्बे बढ़ गए, फिर कुछ टाइम बाद धब्बे क्या होंगे, कम होने लगेंगे और वापस खत्म हो जाएगा। तो हर ग्यारह साल में सन में आप देखोगे टेलीस्कोप लगा के तो धब्बे दिखेंगे। बहुत अच्छी बात है, धब्बे हैं तो क्या प्रॉब्लम है। तो अगर सन पे धब्बे हैं मतलब क्या है, ये पार्ट अगर डार्क हो रहा है मतलब क्या हो रहा है, ये ये कुछ ठंडा हुआ है। ये वाला पार्ट जो स्पॉट बन रहा है इसकी टेम्परेचर बदली है, इसीलिए इसीलिए ये धब्बों से क्या हो रहा है, धब्बों से क्या हो रहा है मतलब ये पार्ट कुछ ठंडा हुआ है। तो सन में अगर धब्बे आएंगे मतलब क्या हुआ है, वो कुछ ठंडा हुआ है, ठंडा हुआ है। तो धब्बे का मतलब है सन में यहां पर टेम्परेचर क्या है, कम है, सही बात है। अब अगर सन की टेम्परेचर कम है तो ये हीट क्यों कम हुई है सरफेस की टेम्परेचर, क्योंकि इतना पार्ट पहले की तुलना में अब ये हीट बाहर की तरफ फेंक के इसने रेडिएट कर दिया है। अब इसकी तुलना में देखें तो इसमें धब्बे नहीं हैं, यानी इसकी एनर्जी इसी के पास कंफाइंड है, बाहर ये एनर्जी कम फेंक रहा है पहले की तुलना में। सारी की सारी एनर्जी आप देखोगे सन के अंदर तक कंफाइंड है, सारी कहना गलत होगा, काफी एनर्जी कंफाइंड है, कुछ ही एनर्जी सन से निकल रही है। अगर कुछ टाइम बाद इस पे धब्बे आ गए मतलब ये पार्ट ठंडी हो गई। क्यों ठंडी हो गई? क्योंकि इसने क्या किया, एनर्जी रेडिएट किया। अब ये समझे, अब ये समझे, इतना समझ आया, इतना समझ आया, ये क्लैरिटी आई, ये समझ आया कि नहीं आया, कि फिर से इसको मैं समझाऊं एक बार। हाँ, तो एनर्जी रेडिएट किया मतलब क्या हुआ, वो हीट ज्यादा निकली। किस फॉर्म में ये एनर्जी रेडिएट कर रहा है? प्लाज्मा के फॉर्म में। मैग्नेटिज्म है ना, चार्जेस हैं, तो वो चार्जेस के फॉर्म में एनर्जी निकल रही है। एनर्जी रेडिएट किया मतलब निकाला, एनर्जी रिलीज किया, एनर्जी रिलीज किया, एनर्जी रिलीज किया। धब्बे क्यों आ रहे हैं? क्योंकि सन की साइकिल है, कुछ उसका अंदर का इंटरनल प्रोसेस ऐसे बदल रहा है कि उसमें बीच बीच में कूलिंग होती है सरफेस में और फिर सरफेस वापस गर्म हो जाता है। कुछ हो रहा है, क्या हो रहा है अभी तो नहीं मालूम, आदित्य एल वन प्रोजेक्ट शायद बताएगा, है ना, लेकिन कुछ हो रहा है, बस अभी ऑब्जर्व किया है, हमें इतना मालूम है सन के फ्यूजन प्रोसेस में कुछ डिफरेंसेस होती हैं। जब हर ग्यारह साल में आप देखोगे तो क्या होता है, ये धब्बों की मात्रा बढ़ती है घटती है? हाँ, जब एनर्जी रेडिएट किया, जब रेडिएट किया, अब यहां पर है पृथ्वी, यहां पर है पृथ्वी, तो जब रेडिएट नहीं कर रहा था तब क्या हो रहा था? सारी एनर्जी अंदर तक थी, तो पृथ्वी पे जितनी नॉर्मल सन से एनर्जी आती है वही एनर्जी आ रही होगी, जो नॉर्मल एनर्जी आती है उतनी ही एनर्जी आ रही होगी। अब क्या हुआ, अब क्या हुआ इस केस में जब धब्बे आ गए तो नॉर्मल एनर्जी तो आई ही आई, साथ साथ ये धब्बों से भी एनर्जी आई, धब्बों से भी एनर्जी आई। तो पहले की तुलना में जब जब सनस्पॉट होगा एनर्जी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी कि नहीं हो जाएगी? तो पृथ्वी पहले की तुलना में गर्म हो जाएगा या नहीं हो जाएगा? बटरफ्लाई डायग्राम से अच्छे से समझ आती है। ठीक है, तो ये समझ आया, ये समझ आया, ये क्लैरिटी आई। हाँ, तो पृथ्वी में टेम्परेचर बढ़ जाएगी जब जब सनस्पॉट का साइकिल, सनस्पॉट का साइकिल जब number of sunspot blue colour से देखिए सबसे ज्यादा होती है हर 11 साल पे, सनस्पॉट सबसे ज्यादा होती है हर 11 साल पे, हर 11 साल पे। उसी टाइम इरेडियंस देखिए जो सन से हीट आ रही है वो भी क्या हो जाती है, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा। तो दोनों की दोनों एक टाइम पे होती है। तो ये 11 साल की साइकिल है। अब तक साइंटिस्ट ने 24 solar flares, solar flares, solar flares, yes, coronal mass ejections, ये सब होते हैं उस दौरान। ठीक है, तो अब अगर आप देखें तो साइंटिस्ट ने अब तक 24 ऐसे साइकिल ऑब्जर्व किए थे। 2019 में लास्ट साइकिल आई थी, और अब साइंटिस्ट ने, आइसर कोलकाता के साइंटिस्ट ने कहा मैं जब सन देख रहा था मुझे नए सनस्पॉट दिख गए, मतलब कि ट्वेंटी फिफ्थ साइकिल भी शुरू होने वाली है। यही रिसर्च नया किया गया है। तो जब सोलर फ्लेयर्स आते हैं, सोलर एक्टिविटीज आती है, तो उस दौरान high energy plasma magnetic field भी उनसे निकलती है, चार्जेस हैं वो, तो हाई एनर्जी चार्जेस सन से निकलती हैं, जिनको हम क्या कहते हैं, solar flares, solar flares, coronal mass ejections, coronal mass ejection, corona से निकलने वाला प्लाज्मा है ना, सन का आउटर लेयर कोरोना है, तो उससे निकलने वाला कोरोनल मास इजेक्शन।
तो ये सब जब निकलती है तो पूरा का पूरा स्पेस वेदर बिगड़ जाता है। स्पेस में क्या होता है, अचानक से, अचानक से ऐसे चार्जेस, यहां पे अगर पृथ्वी है तो क्या हो जाएगा, अचानक से आप देखोगे, अचानक से आप देखोगे ये निकला निकला निकला, जमा हो रहा है, जमा हो रहा है, अचानक से कुछ दिनों में ऐसे चार्जेस निकलती हैं और ये चार्जेस बॉम्ब्स की तरह फ्लो करेंगी और उस दौरान ये चार्जेस बहुत सारी चीजों को, ये चार्जेस की इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड होगी तो वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन बिगाड़ सकती है, वो सैटेलाइट कम्युनिकेशन बिगाड़ सकती है, वो जीपीएस सिस्टम्स जो सैटेलाइट्स छत्तीस हजार किलोमीटर पे ऑपरेट कर रहे हैं उसे बिगाड़ सकता है, वो पावर ग्रिड, वो चार्जेस की इंड्यूस्ड मैग्नेटिज्म से हमारी पावर ग्रिड्स बिगड़ सकती है। तो ये याद रखिएगा, ये तीन चीजें बिगड़ सकती हैं। रेडियो वेव्स क्या है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की एक इंड्यूस्ड चार्ज, एक इंड्यूस्ड मैग्नेटिक फील्ड है, तो वो मैग्नेटिक फील्ड अगर आप देखो तो सोलर फ्लेयर की भी एक मैग्नेटिक फील्ड है, उससे क्या हो सकता है, इंटरफेरेंस वगैरह बढ़ सकता है और वो बिगड़ सकते हैं। इलेवन ईयर्स तक होता रहता है, ये इलेवन ईयर का साइकिल होता है। सनस्पॉट की मात्रा बढ़ी, फिर घटी घटी घटी, सबसे मिनिमम, फिर बढ़ी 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 बढ़ी, फिर घटी घटी घटी, फिर बढ़ी। तो ये ग्यारह साल के साइकिल में बढ़ती है, फिर घटती है, फिर बढ़ती है। तो अठारह सौ तैंतालीस में ये डिस्कवर हुआ था, डिस्कवर हुआ था German astronomer Samuel Heinrich Schwab के द्वारा। तो जब सोलर, जब सन स्पॉट एक्टिविटी मिनिमम होती है तो क्या कहते हैं, सोलर मिनिमम। जब सन स्पॉट मैक्सिमम होती है तब क्या कहते हैं, सोलर मैक्सिमम। तो अभी जो फेज चल रहा है सन सोलर मिनिमम में जा चुका है। अभी आईसर कोलकाता के साइंटिस्ट ने क्या ढूंढा, बोला सन स्पॉट दिखने लगे हैं, तो जल्दी अब सोलर मैक्सिमम के तरफ हम मूव करने लगेंगे। हम यहां पर हैं, अब सन स्पॉट दिखे तो अब हम वापस सोलर मैक्सिमम की तरफ मूव करने वाले हैं। अभी मिनिमम है, अभी मिनिमम है, अभी मिनिमम है, अभी बस सन स्पॉट दिखा है बड़े दिनों बाद। दो हज़ार उन्नीस में एक मिनिमम तक चल रहा था, अब जाके सन स्पॉट एक्टिविटी हल्की हल्की बननी स्टार्ट हुई है। तो मिनिमम के बाद अब हम मैक्सिमम के तरफ जा रहे हैं। तो ये सेवन ईयर इलेवन ईयर की साइकिल है, आपको कहानी सुना दी। ठीक है, समझ आया सब कुछ? <clears throat> मुझे लगा आप लोगों को याद होगा ये सब, तो मैंने आप लोगों को अभी इन्वायरमेंट पढ़ाते टाइम भी पढ़ाया है, क्लाइमेटोलॉजी में पढ़ाया है सनस्पॉट साइकिल। तो ये क्लियर हुआ।
चलिए चलिए चलिए, तो नेक्स्ट इज केपलर 1649c। क्या है ये? कुछ नहीं भैया, अर्थ साइज का एक एक्सोप्लैनेट है। एक्सोप्लैनेट मतलब किसी दूसरे स्टार वाले सिस्टम में, सोलर सिस्टम में पाया जाने वाला प्लैनेट है, किसी और सोलर सिस्टम का प्लैनेट है। तो ये एक एक्सोप्लैनेट है, 300 लाइट ईयर्स अवे है। नासा के केपलर स्पेस टेलीस्कोप के से ढूंढा गया है। ये टेलीस्कोप तो 2018 में ही रिटायर हो गई थी, लेकिन इसका डेटा जो है उस पर अभी भी एनालिटिक्स चल रही है और इस वजह से वो डेटा अभी जाके पता चल पाया। तो अभी हमें पता चला है कि कोई केपलर जैसा कोई एक अर्थ साइज्ड एक्सोप्लैनेट है आज यहां से 300 लाइट ईयर्स अवे। तो ये अपने सन के चारों तरफ गोल्डीलॉक जोन में घूमता है। गोल्डीलॉक जोन याद है या खा के भूल गए? सन के चारों तरफ कोई भी सन किसी भी सोलर सिस्टम का वो हैबिटेबल रीजन जहां पर ना तो गर्मी बहुत ज्यादा हो ना ही ठंड बहुत कम हो, सब कुछ मॉडरेट हो, जहां पर लाइफ रहने लायक हो जाए, उसको क्या कहते हैं? गोल्डीलॉक्स जोन। तो ये गोल्डीलॉक्स जोन में पाया जाता है। अर्थ से आप देखोगे लगभग अर्थ जितना बड़ा है, 1.06 टाइम्स ऑफ अर्थ। और ये एक कंप्लीट अपने सन का चक्कर कितने दिनों में लगाता है? हमारे अर्थ के 19 डेज में, 19.5 अर्थ डेज में ये एक कंप्लीट चक्कर लगा लेता है। ठीक है, काफी चीजें करवानी है, कंटिन्यू करना चाहते हैं आप लोग या कल करवाना चाहेंगे? कल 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 सैटरडे है, फिर संडे को संडे को क्लास नहीं होगी क्योंकि संडे को मैं दूसरा मैराथन लूंगा। तो आज लंबा चाहते हैं अभी और कंटिन्यू करना, या फिर आप लोगों का कॉल है, आप लोग जो चाहें वैसे हम कंटिन्यू कर सकते हैं। आप कहें तो आज ये ख़त्म कर देंगे एटलीस्ट एस्ट्रोनॉमी। तो जैसा आप लोग कहें। चलिए निधि जी, अच्छा है, सुन के खुशी हुई कि चीज़ें याद रह रही हैं आप लोगों को, तो वही चाहिए, वही चाहिए, एग्जाम के पहले रिप्लेस करना है। हाँ आशा जी, संडे को एडिटोरियल वाली क्लास होगी और <clears throat> मैं ऑलरेडी दो बैक टू बैक मैराथन के बाद मेरा गला बिल्कुल ख़त्म हो चुका है। छुट्टी चाहिए, कंटिन्यू करना है तो जो आप लोग कहें वैसा, तो इसलिए संडे को दो मैराथन मैं नहीं ले पाऊँगा, तो इसलिए एक ही मैराथन हो पाएगी उस दिन। तो ज़्यादा बचा नहीं है, ज़्यादा बचा नहीं है, कोशिश रहेगी कि मैक्सिमम ख़त्म कर लें हम। तो सिक्स सेवेंटी सिक्स कितना बचा है? करीबन सेवन सेवेंटी फोर है ना, सेवन सेवेंटी फोर, तो इतना बचा है। छुट्टी छुट्टी छुट्टी, चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है फिर, ठीक है फिर। आशा जी मंडे ट्यूसडे तक क्लास चलेगी, कोई दिक्कत तो नहीं होगी? मंडे ट्यूसडे मतलब वेडनेसडे तक, वेडनेसडे तक क्या आप लोग कोई प्रॉब्लम तो नहीं है जो ट्वेंटी ट्वेंटी में दे रहे हैं? क्योंकि संडे को क्लास नहीं है, मुझे लगेगी थोड़ी क्लास चाहिए। तो देखिए मेन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यही हैं, यही हैं। छुट्टी चाहिए इनको, कंटिन्यू कंटिन्यू। पवन कुमार कह रहे हैं कंटिन्यू। तो क्या करना है फाइनल बताइए मुझे। कल क्लास कल होगी? यस कल क्लास होगी, कल क्लास होगी। कल लंबी क्लास रखेंगे, है ना, कल लंबी क्लास रखेंगे, कल लंबी क्लास रखेंगे। ठीक है ठीक है, यहीं पर रोकते हैं। अगर नहीं घुस रहा दिमाग में तो फिर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए, कल कंटिन्यू करते हैं। तो कल क्लास कंटिन्यू होगी, क्लास कंटिन्यू होगी एंड काफ़ी हद तक इसे सोनाली भी कह रही हैं कंटिन्यू कंटिन्यू कंटिन्यू। अरे यार चलिए मेजॉरिटी कह रहे हैं कंटिन्यू, तो सुनिए कहानी सुनिए। चलिए सब कह रहे हैं कंटिन्यू, चलिए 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 आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अनीता, अनीता, अनीता क्या है, अनीता क्या है, अनीता क्या है? <laughs> ठीक है सुनिए सुनिए सुनिए, थोड़ा हम एटलीस्ट चाहेंगे इतना ख़त्म हो जाए, है ना, स्पेस वाला ख़त्म हो जाए तो टेंशन ख़त्म हो जाएगी। चलिए स्पेस ख़त्म कर देते हैं, स्पेस ख़त्म कर देते हैं, आराम से बैठिए आप लोग भी चैन से बैठिएगा फिर। चलिए स्पेस ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट इज अनीता। जान लीजिए भैया अनीता क्या है। तो अनीता क्या है, अनीता क्या है? तो अनीता आप अगर देखें तो इंडिया नासा की वो ऑब्जर्वेटरी है, किसके लिए? न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है, न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है। अंटार्कटिक इंपल्सिव ट्रांजिएंट एंटीना, नहीं याद रखना है, अनीता याद रखिए। जानिए ना, नासा की न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है, क्या करती है? न्यूट्रिनो को ऑब्जर्व करती है। कहां पर करती है? तो अंटार्कटिका के ऊपर एक बैलून लेके उड़ती रहेगी और क्या करेगी? न्यूट्रिनो ऑब्जर्व करेगी अंटार्कटिका के ऊपर। तो न्यूट्रिनोज क्या हैं? तो आफ्टर फोटॉन यानी लाइट पार्टिकल्स, दुनिया में सबसे ज्यादा एबंडेंट पार्टिकल कौन है? न्यूट्रिनो है यूनिवर्स में। इतना ही ज्यादा एबंडेंट है कि इस वक्त भी हाथ से शायद ट्रिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोज पास हो रहे हों, इतने ही ज्यादा ये एबंडेंट है।
इनकी खासियत क्या है? ये किसी से इंटरैक्ट नहीं करते और हर चीज से एज इट इज पास करके निकल जाते। तो यही कारण है कि इनको डिटेक्ट करना क्या है, बहुत मुश्किल है। कैसे पता चलेगा कहां पर है कहां पर नहीं है। अगर आप न्यूट्रिनो देखोगे, इनका चार्ज बिल्कुल जीरो होता है, इलेक्ट्रॉन की तरह नेगेटिवली चार्ज नहीं है, प्रोटॉन की तरह पॉजिटिवली चार्ज नहीं है, ये नो इलेक्ट्रिकल चार्ज, न्यूट्रल है, लगभग मासलेस हैं, जीरो मास के नहीं है, लगभग मासलेस हैं। तो ये तीन प्रकार के होते हैं, अपने मास के आधार पर इनको तीन प्रकार में बांटा जाता है, electron neutrino, muon neutrino, tau neutrino. तो तीन प्रकार के न्यूट्रिनो हैं, इलेक्ट्रॉन न्यूट्रिनो, म्यूऑन न्यूट्रिनो और टाउ न्यूट्रिनो। तो ये जब भी फ्यूजन प्रोसेस होगा, फिजन होगा, रेडियो एक्टिव पार्टिसिपेशन, जो भी रेडियो एक्टिविटी होगी उसमें क्या होगा, न्यूट्रिनो प्रोड्यूस होते हैं। तो सन के कोर में प्रोड्यूस होते हैं। वैसे ही देखें तो सोलर सिस्टम में मिलियंस ऑफ न्यूट्रिनोज घूम रहे हैं। आप आर्टिफिशियली भी न्यूक्लियर रिएक्टर्स में न्यूट्रिनोज बना सकते हैं। क्या ये हार्मफुल है? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। <laughs> तो अगर आप देखें तो ये हार्मफुल है, ज़रा भी हार्मफुल नहीं है। अगर आप देखें तो <clears throat> इस वक्त भी thousands of neutrinos, trillions of neutrinos आपके बॉडी के थ्रू गुजर के पास हो रहे हैं और ये कुछ नहीं बिगाड़ते हैं। बेनिफिट्स क्या है, न्यूट्रिनोज को क्यों पढ़ना जरूरी है? अगर आप पढ़ोगे तो यूनिवर्स को हम समझ सकेंगे। कहा जाता है जब बिग बैंग थ्योरी हुई थी उस दौरान भी कई जो बर्स्ट हुआ था उस दौरान भी बहुत सारे न्यूट्रिनोज बने थे, वो न्यूट्रिनोज अभी भी घूम रहे हैं, तो उन न्यूट्रिनोज को पकड़ा जाया जा सकता है। नेक्स्ट आप अगर देखो तो डार्क मैटर को समझने के लिए, क्योंकि न्यूट्रिनोज डार्क मैटर से इंटरैक्ट करते हैं और किसी से करें ना करें, वैसे ही जब भी न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन होगा तो बेसिकली कोई न्यूक्लियर बॉम्ब टेस्ट किया है तो उसके लिए भी न्यूट्रिनोज, क्योंकि न्यूक्लियर फिजन होगा तो न्यूट्रिनोज प्रोड्यूस होगी, तो आप पकड़ पाओगे, है ना। तो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाया जा सकता है। इसके सिवा एक प्रकार होते हैं जियो न्यूट्रिनो, इनका क्या इस्तेमाल हो सकता है? अर्थक्वेक वार्निंग, वैसे ही नेचुरल रिसोर्सेज को ढूंढने में। क्यों? अगर हम न्यूट्रिनोज के अलग अलग वेरिएंट को पकड़ गए, समझ गए, और न्यूट्रिनोज जब अर्थक्वेक होती है तो काफी न्यूट्रिनोज जनरेट हो रही होती हैं, तो उसको अगर हम समझ पाए तो हम अर्थक्वेक आने के पहले एक इंडिकेशन मिल सकता है। तो ये सब कुछ कुछ यूजेस हो सकते हैं, तो ये यूजेस याद रखिएगा। Yes Kishore, thank you so much, सही कह रहे हैं आप, तो थोड़ा सा है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, अभी ठीक हो जाएगा। <clears throat> चलिए नेक्स्ट देखिए क्या क्या न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है, क्या क्या न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी है। सबसे पहले है, ठीक है ठीक है, नेक्स्ट इज लगूना। तो ये नाम याद रख लीजिए, लगूना कहां पर है? न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी यूरोप में है। नेक्स्ट आप देखो तो हाइपर कामियोकांडे डिटेक्टर जापान में है। ड्यून कहां पर है? यूएस के डकोटा डेजर्ट में है। चाइना का क्या है? तो जियानमेंग प्रोविंस में है। इंडिया बेस्ड न्यूट्रिनो ऑब्जर्वेटरी कहाँ है? थेनी डिस्ट्रिक्ट तमिलनाडु में बननी है। ये आपको नाम याद होने चाहिए, ये नाम याद होने चाहिए। ठीक है ठीक है, मुझे इसमें करीब अभी एक घंटा आधा घंटा लगेगा, आधा घंटा लगेगा। कल पढ़ाते हैं, चलिए चलिए कल पढ़ाते हैं, यस यस यस, कल पढ़ाते हैं, कल पढ़ाते हैं, वैसे भी दो बज गए हैं, कल पढ़ाते हैं, कल पढ़ाते हैं। ठीक है ठीक है, कल कंटिन्यू करते हैं, कल क्लास लंबी रखेंगे होपफुली, तो मेरा गला भी थोड़ा बेहतर हो चुका होगा कल तक, तो कल कंटिन्यू करते हैं। तो thank you so much for joining. जब भी Unacademy पर आए यूज द कोड KC10, दाम बढ़ने वाली है तो आप लोगों को अनाउंसमेंट देना था, बहुत ज़रूरी है कि आप लोगों को बता दूं ये प्राइस जल्दी बढ़ेंगी, तो जल्दी से इसलिए सब्सक्राइब करना है। तो नाउ इज़ द टाइम, तो जब भी करें use the code KC10। So thank you so much for joining, thank you so much for joining. ये पीडीएफ आप लोगों के साथ अभी शेयर हो जाएगी। Thank you so much.